आज मैं आपके साथ लिक के आई हूँ बेंडी दोप्याजा फ्राई की रेसिपी बोती आसान अंकम इंक्रिडेंस कम वक्त में आप इस मज़ेतार चेट पट पड़ने वाली बेंडी दोप्याजा को बना सकते हैं इसे बनाने के लिए आपको एक्स्ट्रा स्पाइस और पानी की जरूरत नहीं पड़ीगी आसानी से इजी से में आपको इसे कैसे बनाते स्टेप बाए स्टेप बताऊंगे प्लीज वीडियो आखर तक जरूर देखिएगा अगर वीडियो पसंद आएगी अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर बेंडी दो प्याजा बनाने के लिए मैंने यहां पर बेंडी लिया है यह 250 ग्राम बेंडी है इसे मैंने अच्छे से वाश करके इसे टिशू पेपर की मदद से पोच के इसे अच्छे से कट कर लिया है देखिए पीसस का से इसमें इतना रखिया है स्मॉल पीसस में मैंने इसे चॉप कर लिया है नेक्स्ट वी नीट ओनियंस यह बिंडी दो प्याजा है ना तो इसमें ज्यादा ही डलेगे तो दीखिए ओनियंस का साइज मैंने बारिक सा कट करके रख लिया था देखिए तो चलिए अब हम कुकिंग प्रोसेस शरूम कर ल मैं हॉप करके जितना ओयल दाल रही हूं क्यूंकि हम बेंडी को डीप्राइ नहीं कर रहे है जो भी है इसी ओयल में फ्राई होगा ऑईल तो प्राइँ होने के बाद इसमें मैं ओनियंस चैज ने के बाद जाए नहीं हम इसे सॉटे कर लेंगे ज्यादा नहीं बस हलका सा प का पींकिश हो चुका है आप वीडियो में देख सआपते हैं इसे ज्यादा मत कुक कीजिएबा कर दा डालेंगे जिंजर गालिक पेस्ट यहाँ पे मैं 1 टेपलस्पून जिंजर गालिक पेस्ट डाने के बाद हम इसे मिक्स करके पकाएंगे मिजियम फेंपर रखके जिंजर तो अब मैं इसमें बेंडी आट कर रही हूं यानी लेडी स्फिंगर बेंडी दान लेके बाद हम इसमें spices हाट करतेंगे हल्थी पॉडर नेक्स्ट अम आदिंग सॉल्ल चिकन आट सॉल्ल अकॉर्डिंग तो यह तेस्ट मैं यहां पर वन टेबल स्पून आट किया है नेक्स्ट रिचीली पॉडर इवन रिचीली पॉडर भी आप आपके टेस्ट के सबसे डाल सकते हैं एक बेंडी टो प्याजा है ना तो फिरसे मैं इसमें थोड़े से ओनियन से अड़ कर रही हूं बस थोड़े से वन मीडियम साइज जितनी ओनियन में चॉप करके इसमें अगर आप बींडी को हिलाएंगे तो यह असानी से तूट जायेंगी, तो ध्यान रखे मिक्स किचेगा, देखिए मैने इस अचैसा मिक्स कर लिया है, मसाल के सतथ बींडी को, अब हम इसमें दालेंगे ग्रेन जिलीस, वैसे ग्रेन जिलीस में धीं च्रैम यहां पर 3-4 ग्रे जल सकता है देखिए आप वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल इसी तरह से आपको इसे हिला के पकाना चाहिए वरना यह तूट सकती है बिंडी देखके आप इसे हिलाइएगा ज्यादा मत लाइएगा मेडियो में पर रखके चोग दीजेगा इसको बीज बीज में चेक करते रहेगा एस यू कन सी हमारे बिंडी अच्छे से सॉफ्ट हो चके है यह तो बन चकी है तो अब हम इसमें क्या करेंगे थोगासा कोरियांडर ली जाजा तो तयार है बिल्कुल सर्फ करने के लिए आप इस भेंडी को रोटी के साथ या विद्दाल चावल के साथ खा सकते हैं काफी ज्यादा टेस्टी अंड डेलीशियोस होता है आप लोग इस रेसिपी को जरू ट्राह करेगा आप मेरी आजी रेसिपी आप सभी को पसं जाजा टेस्टार है